है वो है Asexual Reproduction और एग्जाम्पल है दूसरा। तो मेथड सेकंड हम डिस्कस करेंगे। पहले हमने मेथड 1 या कहें कि एग्जाम्पल 1 डिस्कस किया था इसका, जो कि था हाइड्रा का, बडिंग इन हाइड्रा। आज हम डिस्कस करेंगे अमीबा का एग्जाम्पल। इसको देखेंगे कि जो अमीबा पेरेंट है वो दो के अंदर कैसे डिवाइड हो जाता है, या कहें कि वो दो चाइल्ड को कहें एक जो दो में कन्वर्ट हो जाता है, तो एक चाइल्ड को न्यू बोर्न को वो जन्म देता है। तो इस जो पूरी प्रोसेस को हम बाइनरी फिजन बोलते हैं, तो इसलिए इसको बोला गया है binary fission in amoeba. तो अमीबा के अंदर क्या होता है, देखिए हमने यहाँ फिगर्स के थ्रू इसको दिखाया है। जो अमीबा बॉडी होती है उसके अंदर सिर्फ एक न्यूक्लियस होता है। तो ये क्या है, ये न्यूक्लियस है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं जो सेल होती है। अब जो अमीबा है वो सिंगल सेल का होता है, एक ही सेल का ये बना होता है। तो सिंगल सेल जो अमीबा होता है इसके अंदर एक न्यूक्लियस होता है। तो जैसे जैसे जो इसके अंदर जो हम कहें कि रिप्रोडक्शन का काम होता है, तो उसके लिए क्या होता है, जो ये सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है ये प्रोसेस के अंदर आता है रिप्रोडक्शन में और डिवाइड होता है दो न्यूक्लियस के अंदर। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक न्यूक्लियस था और यहाँ पे इसका डिवाइडिंग हो रहा है। तो आप इसको दिखा सकते हैं कि ये क्या है, डिवाइडिंग पोजीशन में आ रहा है, या कह सकते हैं कि डिवाइडिंग न्यूक्लियस यहाँ पे हो रहा है। तो यहाँ एक था, यहाँ दो बनने स्टार्ट हो गए। इसी तरह और ये जो दो हैं ये बनते कैसे हैं, जब ये खुद की बॉडी को दो हिस्सों में डिवाइड करना स्टार्ट कर देता है तो ये न्यूक्लियस जो है दो हिस्सों में ये भी बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो इसने जैसे ही दो हिस्सों में बढ़ना स्टार्ट किया तो यहाँ पे देखिए, और ये बीच से माइन्यूट हो गया, पतला हो गया और दो बॉडीज़ बनने जा रही हैं और दोनों के अंदर ही अलग अलग न्यूक्लियस आ जाता है। और जैसे ही लास्ट में आपको दिखता है ये बन जाता है आपका जो न्यू बोर्न अमीबा है। तो यहाँ पे ये क्या है, न्यू बोर्न अमीबा है। तो इस तरह से देखिए एक पेरेंट था और उसने क्या किया, जो अपना अमीबा है एक नया उसने जो जन्म दिया, न्यू बोर्न अमीबा का जन्म दिया। तो इस तरह की जो प्रोसेस होती है उसको बोलते हैं Asexual Reproduction, जिसमें सिर्फ एक पेरेंट होता है और वो न्यू बोर्न को जन्म देता है। अब इसी सारी प्रोसेस को कि ये न्यूक्लियस एक का दो हिस्सों में डिवाइड होना, तो ये सारी प्रोसेस जो होती है इसको हम बोलते हैं binary fission in amoeba. तो ये था हमारा Asexual Reproduction का एग्जाम्पल सेकंड। तो thank you video देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN लो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.